Guys, welcome to my channel. Here is Parminder. आज की वीडियो में हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल सा और फटाफट से बनने वाला palazo. सिर्फ दो ही सिलाई में बन के तैयार हो जाता है। तो ये मेरे पास ढाई मीटर कपड़ा है, इसको मैंने पहले डबल फोल्ड कर लिया है। अब इसको उल्टी साइड से करते हुए और इसके बाद हम इसे फोर फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। तो ये देखिए, ये फोर फोल्ड कर लिया है। जो खुले वाली साइड है अपनी तरफ रखी है। तो ऊपर से पहले इसको निशान लगाकर जो एक्स्ट्रा कपड़ा बड़ा होता है उसको काट कर इसको इक्वल कर लेंगे। पहले कपड़े को हम फिनिशिंग दे लेंगे अच्छी तरह से और इसके बाद ऊपर से हम दो दो इंच पर निशान लगाएंगे जहाँ पर हमने इलास्टिक डालना है। तो ये ऊपर से निशान लगा लिया। तो उसके बाद घेरे का निशान लगाएंगे ऊपर से। इसके लिए हम हिप का नाप लेंगे। फोर्टी इंच इसका हिप है तो इसे चार से डिवाइड किया तो दस इंच आ गया। उसमें हम ढाई या तीन इंच और ऐड कर देंगे। ऊपर से साढ़े बारह इंच पर हमने निशान लगा लिया है। अगर हिप साइज़ बड़ा हो तो हम इसे और भी आगे की तरफ बढ़ा सकते हैं, तीन या साढ़े तीन इंच। अब नीचे भी मैंने सेम साढ़े बारह इंच पर पहले निशान लगाया। उसके बाद हम आसन की लंबाई रखेंगे। तो आसन की लंबाई भी मैंने साढ़े बारह इंच ही रख ली है और इसके बाद ढाई इंच आगे की तरफ बढ़ा लिया है जहाँ पर हमें गुलाई देनी है। तो ये टोटल पंद्रह इंच हो गया है हमारा घेरा। तो अब मैंने रेडी लेंथ पर इसका निशान लगा लिया है। एट इंच हमें इसकी टोटल लेंथ रखनी है और उसके बाद दो इंच नीचे से फट्टा जो हमने फोल्ड करना है उसका निशान लगा लिया है। तो पौंचा आप अपने अनुसार रख सकते हैं। मैंने नीचे पौंचे पर चौदह इंच तक निशान लगाया है। आप चाहे दस, ग्यारह, बारह जितना भी आप रखना चाहें उतना रख कर निशान लगा लें शेप पट्टी से और उसके बाद इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो ये फटाफट से कट जाता है और इसके बाद इसकी Stitching कर लेते हैं, वो भी बहुत ही easy है। तो सबसे पहले हम आसन की सिलाई कर लेंगे। इसके दोनों आसन की सिलाई मैंने नीचे से ऊपर की तरफ कर ली है। उसके बाद हमने इसमें इलास्टिक डालना है। तो इलास्टिक डालने के लिए हम कमर का नाप लेंगे। कमर इसका अठतीस इंच है तो हमने सिक्स इंच माइनस करके तो बत्तीस इंच आ गया, उसका हाफ सोलह इंच कर लिया। तो आधा इंच मार्जिन जहाँ पर हमने जोड़ना है वो रखकर साढ़े सोलह इंच की इलास्टिक काट ली है डबल में और इसके बाद जोड़ लगा लिया है इसका। तो अब इसको हम इंसर्ट कर लेते हैं ऊपर से। ऊपर से थोड़ा थोड़ा फट्टा फोल्ड करते हुए हम इसकी सिलाई करते जा रहे हैं और आगे की तरफ खींचते जाएंगे इलास्टिक को और सिलाई लगाते जाएंगे साथ साथ में। ऐसी इलास्टिक डालते हैं तो फटाफट से डल जाता है। इसका फुल वीडियो भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। उसके बाद मैंने ये आसन वाला जो सिलाई है वहाँ पर पहले सेंटर पे सिलाई लगा दी इलास्टिक के ऊपर। उसके बाद उसकी दूसरी तरफ बिल्कुल सेंटर करते हुए इलास्टिक का दोनों आसन बराबर करते हुए दोनों तरफ हम पहले सिलाई लगाते हैं, उसके बाद इलास्टिक पर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ये मैंने इक्वल कर लिए हैं, दोनों तरफ के आसन सेम करते हुए सिलाई लगा ली है। उसके बाद पीछे की तरफ खींचते हुए बैक इलास्टिक को ऊपर सारे सेंटर में सिलाई लगा दी है। तो ये अच्छी तरह से पक्का हो जाता है इलास्टिक। अगर सिलाई नहीं लगाते हैं जो इकट्ठा हो जाता है जब हम पहनते हैं तो। तो लीजिए ये हमने इलास्टिक डाल के तैयार कर लिया है। तो अब नीचे से अब पौंचे के मोड़ लेते हैं हम। पौंचा हमने दो दो इंच एक्स्ट्रा रखा था तो मैंने दोनों तरफ निशान लगा लिए हैं दो दो इंच पर। उसके बाद इसे हम थोड़ा थोड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए तो ये सिलाई लगा देंगे दोनों पौंचों पर। तो दोनों पौंचों पर ये मैंने सिलाई लगा ली है। उसके बाद हम इसका जो पौंचे का नाप है उतना रखते हुए साइड Stitching भी कर लेते हैं इसकी। तो मैंने इसका पौंचा रखा है साढ़े तेरह इंच। जितना भी पौंचा रखना चाहे अपने अनुसार रख सकते हैं। तो मैंने ये साढ़े तेरह इंच पर निशान लगाया है। तो अब इसकी Stitching कर लेते हैं। तो पौंचे से स्टार्ट करते हुए आसन तक पहले लेके आएंगे। आसन की सिलाई करते हुए दोनों साइड की सिलाइयों का ध्यान रखिए, जिधर ऊपर की तरफ सिलाई का मुंह हो उसी तरफ आसन की सिलाई का मुंह कीजिएगा। उसके बाद दूसरे पौंचे की भी सिलाई कर ली है। तो इसके बाद इसकी डबल Stitching कर लेंगे हम, दो सिलाइयाँ लगा देंगे ताकि ये पक्का हो जाए अच्छी तरह से। तो अब यहाँ सेंटर पर छोटे-छोटे कट लगा देंगे। इससे ऊपर की तरफ नहीं खींचता है जब हम पहनते हैं palazo तो। अगर आपको प्रॉब्लम हो कि ऊपर की तरफ खींचता है तो आप इसमें म्यानी भी डाल सकते हैं। तो देखिए ये हमने palazo फटाफट से सिलाई करके तैयार कर लिया है। सिर्फ पाँच से दस मिनट लगते हैं इसे बनाने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और फटाफट से ये बन के तैयार हो जाता है। सो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और इसे अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करेंगे। Thanks for watching and subscribe my channel and press the bell icon for more and more videos. Thank you.